हमारे साथ मौजूद है गोमिया विधायक lambodar mahto. इन्हीं से बात करेंगे कि आगाज 2024 का हो रहा है, इसको लेकर कई बातें भी निकलकर सामने आ रही है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा का कहना है कि कुछ भी कर ले कुछ हासिल नहीं होगा। भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि इस बार कोल्हान में कमल खिलकर रहेगा। आप इसको किस रूप से ले रहे हैं?
देखिए, विगत आप लगभग सरकार के बने हुए तीन साल हो गए और इन तीन साल में सरकार का उपलब्धि देख लीजिए। पूरे राज्य की जनता इसको एनालिसिस कर रही है कि राज्य में विकास की क्या स्थिति है, सरकार ने क्या किया। सरकार जिन दो चीज़ों को लेकर ढोल पीट रही है कि हमने ये कर दिया, 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति, ओबीसी को सत्ताईस परसेंट आरक्षण, सरना धर्म कोड, जिन चीज़ों को लेकर सरकार जिनको अपना उपलब्धि मान रही है, जिनको लेकर सरकार ढोल पीट रही है, सरकार को पहले बताना चाहिए कि इनकी क्या स्थिति है। आज आप देख लें कि ये सरकार के निर्णय के बाद, विधानसभा से पारित होने के बाद ये पूरे त्रिशंकु में लटका हुआ है। तो सबसे पहले सरकार को चाहिए कि इन 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति को Jharkhand राज्य में लागू करती, ओबीसी आरक्षण सत्ताईस परसेंट Jharkhand राज्य में लागू करती। उसके बाद, इसके बाद सरकार को आभार यात्रा करने के लिए जाना चाहिए था। तो निश्चित रूप से सरकार, चाहे विकास में आप देखें, वो एस ओ आर के नाम पर दो साल विकास की सारी योजनाएं रद्द हुई। तो आज विकास के मामले में, विधि व्यवस्था के मामले में, हर मामले में सरकार पूरी तरह से फेल।
लेकिन सत्ता पक्ष इसको लेकर लगातार ये कहती हुई नजर आ रही है कि ये जो Amit Shah का दौरा है इससे कुछ भी नहीं होगा। जैसे आपने कहा कि सरकार ने कुछ भी नहीं किया है, तो क्या इसको लेकर कुछ भी इम्पैक्ट पड़ेगा कोल्हान में?
देखिए, निश्चित रूप से कोल्हान में और पूरे Jharkhand में अंतर पड़ेगा और सरकार का करने ही 2024 का मार्ग एनडीए के लिए प्रशस्त करेगा।
लेकिन नियोजन नीति को भी लेकर सरकार स्पष्ट नहीं है, इसको लेकर क्या लगता है कि सरकार आखिर क्यों नहीं इसको लेकर जल्दी कुछ संशोधन कर रही है?
देखिए, niyojan niti को लेकर सरकार हमेशा दोहरा चाल चली है और उसी का नतीजा है कि आप देख लेंगे कि हाईकोर्ट में इसको रद्द कर दिया गया और अभी भी सरकार दिल से नहीं चाह रहे। सरकार अगर दिल से चाह रहे हैं तो दो मिनट में इसका समाधान हो जाएगा।
लंबोदर जी, एक आखिरी सवाल कि Jharkhand मुक्ति मोर्चा का कहना है कि अगर Amit Shah आ रहे हैं तो 1932 का बात करेंगे, ओबीसी 27% आरक्षण का बात करेंगे, कि आखिर केंद्र सरकार इसको लेकर क्यों नहीं कुछ पहल कर रही है? सरना धर्म कोड को लेकर तो बात करेंगे।
देखिए, दोनों विषय जो आप बात कर रहे हैं, उन्नीस सौ स्थानीय 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति, वो भी विषय दोनों राज्य सरकार का विषय है। राज्य सरकार लागू करे, उसके बाद केंद्र के पास नौवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए पहले राज्य सरकार अपना तो काम करे। पहले अभी अधिनियम बनाए, अधिनियम बनने के बाद तो इसको सुरक्षा कवच के लिए नौवीं अनुसूची में शामिल करने की बात है। तो पहले राज्य सरकार अपना काम करे।
तो Amit Shah Jharkhand दौरे में है और इसको लेकर लगातार कई सवाल भी उठ रहे हैं। एक ओर Jharkhand मुक्ति मोर्चा का कहना है कि कुछ भी इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाला है कोल्हान में, तो वहीं दूसरी ओर लगातार भारतीय जनता पार्टी और ajsu की ओर से कहा जा रहा है कि Amit Shah का यह दौरा कोल्हान में जरूर इम्पैक्ट लाएगा। हालांकि आपने सुना कि lambodar mahto ने सीधे शब्दों में कहा है कि राज्य सरकार फिलहाल कुछ भी कार्य नहीं की है, तो पहले राज्य सरकार अपना कार्य करे फिर केंद्र सरकार तक जाए। कैमरा पर्सन संजय के साथ करिश्मा सिन्हा, news 22Scope, Ranchi.